दोस्तों ये है Zincolife Tablet. आज के Video में हम जानेंगे Zincolife Tablet के बारे में पूरी जानकारी, जैसे Zincolife Tablet में इंग्रेडिएंट क्या है, Zincolife Tablet का इंग्रेडिएंट कैसे काम करता है, Zincolife Tablet कब और क्यों लिया जाता है, इसके फ़ायदे क्या-क्या है और Zincolife Tablet लेने पर इसका क्या साइड इफेक्ट हो सकता है। ये सब जानकारी आज के इस Video में मैं आपको देने वाला हूं, तो पूरी जानकारी के लिए Video के आखिर तक बने रहें। दोस्तों Video शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैं ऐसी कोई भी दवा आपको लेने की सलाह नहीं देता हूं। मेरा मकसद, मेरा उद्देश्य आपको सिर्फ जानकारी देने का है। कोई भी ऐसी दवा या कोई भी ऐसा सप्लीमेंट लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। So hi guys, welcome back to my channel, this is Aamir and you watching health care and medicine. दोस्तों Zincolife Tablet के बारे में जानने के लिए आइए सबसे पहले जानते हैं Zincolife Tablet में इंग्रेडिएंट क्या है। दोस्तों Zincolife Tablet में इंग्रेडिएंट के रूप में इसमें Zinc Acetate है। तो आइए जानते हैं Zinc Acetate के बारे में पूरी जानकारी। दोस्तों Zinc के बारे में जाने तो Zinc एक एसेंशियल मिनरल है जिसे ट्रेस एलिमेंट भी कहा जाता है। Zinc को एक ज़रूरी पोषक तत्व भी माना जाता है जो आपका शरीर खुद इसे नहीं बना पाता है, इसे हमें बाहर से लेने की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए बहुत सारे डॉक्टर इसे सप्लीमेंट के रूप में लेने की सलाह देते हैं। इसके लिए आपको Zinc Rich फूड लेने की भी ज़रूरत पड़ती है, या फिर आप Zinc सप्लीमेंट भी ले सकते हैं जो आप अपने डॉक्टर की सलाह से ले तो ज़्यादा बेहतर है, जो आपके शरीर में Zinc की कमी को पूरा करेगा। तो सवाल ये उठता है कि Zinc की ज़रूरत हमारे शरीर को क्यों पड़ती है। दोस्तों Zinc दूसरा ऐसा एलिमेंट है, दूसरा ऐसा मिनरल है जो हमारे शरीर के लिए इम्पॉर्टेंट होता है। आयरन के बाद Zinc ही सबसे इम्पॉर्टेंट मिनरल माना जाता है। Zinc शरीर के सभी कोशिकाओं में मौजूद रहता है और ये अपना काम करता रहता है। Zinc डाइजेशन, नर्व सिस्टम और नर्व फंक्शन को हेल्दी रखने में मदद करता है, मेटाबॉलिज्म को हेल्दी रखता है और मेटाबॉलिज्म के प्रोसेस में मदद करता रहता है। Zinc इम्यून सेल्स के डेवलपमेंट और फंक्शन के लिए भी बहुत ज़रूरी होता है। Zinc स्किन को हेल्दी रखने का भी काम करता है। दोस्तों Zinc प्रोटीन बनाने में भी मदद करता है और डीएनए सिंथेसिस में भी मदद करता है। Zinc बॉडी ग्रोथ में भी बहुत ही हेल्पफुल माना जाता है। बहुत सारे बच्चों को डॉक्टर Zinc लेने की सलाह देते हैं या उनके माँ-बाप को Zinc देने की सलाह देते हैं ताकि बच्चे का विकास अच्छे से हो सके। Zinc सेल्स को डिवाइड करने का काम करता है जिससे शरीर के डेवलपमेंट में मदद मिलती है। जब हम कोई स्वाद महसूस करते हैं, स्मेल करते हैं या फिर सेंस करते हैं तो इसमें भी Zinc की ज़रूरत पड़ती है। मतलब शरीर में Zinc की कमी हमारे टेस्ट को, हमारे सूंघने की ताकत को और सेंस करने की एबिलिटी पर भी इसका असर पड़ सकता है।
इतना ज़रूरी होता है जिंक हमारे शरीर के लिए। दोस्तों अब आइए बात करते हैं Zinc Ke Fayde के बारे में। दोस्तों जिंक स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट माना जाता है। जिंक इम्यून सिस्टम को हेल्दी रखता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में मदद करता है। Zinc viral infection, bacterial infection से हमारे शरीर को प्रोटेक्ट करता है। मतलब हमारे शरीर में अगर जिंक रहेगा तो हम बहुत सारे वायरल इन्फेक्शन से बचे रहेंगे, जिसमें सर्दी जुकाम होना या फ्लू होना, बुखार आना, बार-बार तबीयत का ख़राब होना, ऐसी समस्याओं से बचने में मदद करता है जिंक। दोस्तों इसके अलावा बैक्टीरियल इन्फेक्शन से भी बचने में मदद करता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन से जब हमारे शरीर को प्रोटेक्ट करता है जिंक, तब हमारे शरीर का वीक इम्यून सिस्टम हेल्दी हो जाता है और हमारा शरीर बैक्टीरियल इन्फेक्शन से लड़ने में सक्षम हो जाता है, जिससे बाहरी इन्फेक्शन या हमारे शरीर में कोई चोट लग गया है या ज़ख्म हो गया है तो उसे जल्दी हील करने में, जल्दी ठीक करने में मदद करता है। दोस्तों जिंक पार्टिकुलर इम्यून सेल्स को स्टिमुलेट करने का काम करता है, जिससे हम अंदर से अपने आप को मजबूत या स्ट्रांग महसूस करते हैं। दोस्तों जिंक ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है, जिससे इन्फ्लेमेशन का खतरा कम होता है, जिससे हार्ट डिजीज, कैंसर का खतरा और मेंटल प्रॉब्लम मतलब मानसिक बीमारी जैसी समस्या से हम बचे रहते हैं। दोस्तों जिंक एक एंटीसेप्टिक भी होता है, जो एक्ने और पिंपल्स के इलाज में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से ही होता है। अगर हमारे चेहरे में बहुत ज़्यादा पिंपल्स हो रहा है, एक्ने हो रहा है, तो उसका बहुत सारा कारण होता है, जिसमें से एक होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन का होना। अगर हमारे शरीर में बैक्टीरिया का अटैक होता है तब भी हमारे स्किन पर एक्ने और पिंपल्स होता है, और एक्ने और पिंपल्स जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होता है उसे कम करने में कई हद तक मदद करता है जिंक। दोस्तों इसके अलावा जिंक एज रिलेटेड डिजीज़ को कम करने में भी मदद करता है, मतलब बढ़ती उम्र के कारण होने वाले ऑटो इम्यून डिजीज़ के खतरे को भी कम करता है। ऑटो इम्यून डिजीज़ ऐसी बीमारी को कहा जाता है जो लंबे समय तक रहता है हमारे शरीर में या उम्र भर जो बीमारी होती है उसे ऑटो इम्यून डिजीज़ कहा जाता है। ऑटो इम्यून डिजीज़ होने पर हमारा इम्यून सिस्टम खुद ही हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाने लगता है, जिससे हमें कई लंबे समय तक या उम्र भर के लिए रोग लग जाता है, बीमारी लग जाती है। ऐसी बीमारी में अक्सर देखा जाता है कि लोग कमज़ोर हो जाते हैं, जिन्हें ऑटो इम्यून डिजीज़ है वो अंदर से अपने आप को कमज़ोर महसूस करते हैं और लंबे समय तक बीमारी होने की वजह से दिन पर दिन उनका सेहत गिरता चला जाता है। दोस्तों ऑटो इम्यून डिजीज़ होने पर डायबिटीज़ होना, आर्थराइटिस होना मतलब जोड़ों का दर्द होना, गठिया होना, हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत होना या फिर हार्ट डिजीज़ और कैंसर जैसी बीमारी जो ऑटो इम्यून डिजीज़ के कैटेगरी में आता है। दोस्तों जिंक इम्यून रिस्पॉन्स को इम्प्रूव करने में मदद करता है और ऐसे ऑटो इम्यून डिजीज़ होने पर ये जिंक हमारे शरीर को अंदर से मजबूत रखने में मदद करता है और दूसरी बीमारियों के खतरे से भी बचा कर रखता है। दोस्तों इसके अलावा अगर हमारे शरीर में जिंक की कमी हो जाए तो बहुत सारी समस्या हो सकती है, जैसे बार बार डायरिया होना, लूज मोशन होना और बार बार बदहजमी हो जाना, पेट खराब होना या फिर इम्यूनिटी का कमज़ोर होना। इसके अलावा बालों का पतला हो जाना, बालों का झड़ना, स्किन का ड्राई हो जाना, स्किन रूखा रहना, भूख ना लगना, मूड का बदलना, बार बार मूड चेंज होना या मूड ख़राब होना, मूड डिस्टर्बेंस जिसे कहा जाता है, और या फिर अगर चोट लग गई है या ज़ख़म हो गया है तो जल्दी ठीक ना होना, जल्दी हील ना होना, ऐसी समस्या हो सकती है। अगर ऐसी समस्या या इनमें से कोई समस्या आपके शरीर में दिखाई दे तो आपको समझना ज़रूरी है कि आपके शरीर में जिंक की कमी है या नहीं, या फिर आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर बहुत सारे ऐसे टेस्ट करवाते हैं जिनमें ये पता चलता है कि आपको जिंक की कमी है या नहीं, या आपके शरीर में जिंक की कमी है या नहीं। तो दोस्तों ये तो था जिंक के बारे में जानकारी। अब आइए बात करते हैं, अगर हम Zincolife Tablet लेते हैं तो Zincolife Tablet लेने पर इसका क्या साइड इफ़ेक्ट या एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है। दोस्तों Zincolife Tablet लेने पर कोई ऐसा लॉन्ग टर्म साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया है, लेकिन कभी-कभी किसी-किसी को उल्टी होना, पेट में दर्द होना, चेहरे में सूजन होना या फिर पेट का अपसेट हो जाना, ऐसी समस्या अगर दिखे आपको तो तुरंत Zincolife Tablet लेना बंद कर दे। या इसके अलावा भी अगर आपको कोई साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत Zincolife Tablet लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर के पास जाएं। तो दोस्तों ये तो था Zincolife Tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ Video को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए जय हिंद।